हेलो फ्रेंड्स, मैं anjana मित्तल आज आपके लिए एक बहुत ही प्यारा सा baby sweater लेकर आई हूँ। ये देखिए, हम एक baby sweater बनाया है हमने ये। इसके फ्रंट पार्ट में हमने इसको तीन पार्ट्स में डिवाइड कर दिया है। सबसे ऊपर मैंने क्रीम कलर यूज़ किया है, उसके नीचे रेड और सबसे नीचे हमने पिंक कलर यूज़ किया है। ऐसे मैंने इसको बना लिया है और इसको मैंने रीग्लेन खटाई की है। स्लीव्स में मैंने थोड़ा सा design डाला है और बैक भी हमारी सेम है। बैक और स्लीव्स हमने सेम बनाई है। तो अब हम इसमें cartoon design बनाएंगे। वो design हम कैसे बनाएंगे वो आप देख लीजिएगा। ये देखो, कार्टून बनाने के लिए मैंने छोटी-छोटी ये क्रोशिए के, अ, टिकियाँ बनाई हैं। ये देखो, ये मैंने एक ये वाली बनाई है, ये मैंने पिंक कलर की बनाई है। एक ये थोड़ा इससे बड़ी, इसमें मैंने एक दो तीन, तीन हाथ किए हैं और इसमें मैंने एक दो तीन चार, चार हाथ किए हैं। आप चाहें तो इनको और भी छोटी बड़ी बना सकती हैं। ये मैंने दोनों इसके ये वाले, ये मैंने दोनों इसके कान बनाए हैं, ये वाले। ये मैंने इसके लिए बो बनाया है और ये दोनों हमने इसके पैर बनाए हैं, जिसमें हमने केवल जैसे हम गोल टिकिया बनाते हैं एक हाथ किया है और ये मैं इसके हाथ बनाए हैं। अब ये कैसे बनेंगे वो मैं आपको दिखा देती हूँ। ये आपको, ये सिंपल है, इसमें कुछ बनाना नहीं है, ये तो सिंपल गोल टिकिया है। और ये जो बनाए हैं हमने कान और हाथ, ये कैसे बनेंगे ये मैं आपको दिखा देती हूँ। उसके लिए हमें सबसे पहले हमने ऐसे, सबसे पहले हमने तीन चेन बनाते हैं हम। ये देखिए, यहाँ पर हम तीन चेन बनाएंगे, एक दो तीन। अब हम इसको यहाँ से ज्वाइंट करेंगे। हमें सारे जो हमने सारी गोल टिकियाँ बनाई हैं वो सेम इसी तरह बनाई हैं। मैं आपको एक बनाकर दिखा रही हूँ, आप सारे ऐसे ही बना सकते हैं। अब हमने इसको यहाँ से ऐसे ज्वाइंट कर लिया। अब हम इसको यहाँ पर, अ, इसके अंदर से यहाँ से निकालेंगे और इसे डबल क्रोशिए से इसमें बनाते जाएंगे। ये हम तब तक बनाएंगे जब तक ये हमारा गोल घेरा नहीं बन जाएगा, पूरा राउंड ना बन जाए तब तक हम इसके अंदर ऐसे ही डबल क्रोशिया बनाते जाएंगे। ये देखिए, ये मैं ऐसे इसमें बना रही हूँ। ये, ये मैं इसको पूरा यहाँ से लेकर यहाँ तक भर लेती हूँ। ये देखिए, हमारा ये पूरा सर्किल पूरा हो गया है। अब हम यहाँ पर इसको बंद कर देते हैं।
ये देखो, ऐसे हमारा एक ये पूरा बन गया है। अगर हमें ऐसी बड़ी टिक्कियाँ बनानी है तो हम इसके ऊपर एक हाथ और करेंगे, जिसमें हम पहले एक सिंगल चावल, दूसरे में डबल चावल, फिर एक सिंगल चावल, फिर डबल चावल। कहीं कहीं ऐसे बीच बीच में हम डबल करते जाएँगे ताकि ये हमारा गोल रहे। लेकिन ये हम जो है, ये मैं एक हाथ के जैसा बना रही हूँ ये वाला, तो इसमें मेरे को ये नहीं बनाना है। ये हमने एक हाथ बना लिया और जो हमने नीचे पाँव बनाए हैं, इसके पैर बनाए हैं, शूज़, वो हमने केवल ऐसे ही बनाए हैं सेम। तो हमने ये बना लिया है। अब हम इसमें जो दूसरा हाथ करेंगे ये ऐसे, इसमें हम केवल चार बनाएँगे। एक, चार डबल क्रोशिया बनाएँगे। एक, दो, तीन, एक इसमें और एक, ये मैंने चार बनाए। ये देखो केवल चार बनाए हैं। अब हम इसी को ऐसे करेंगे और इसमें चार ये सेम इनके ऊपर डबल क्रोशिया फिर से बना देंगे। ये देखिए इस तरह से हमारे ये कान और हाथ सिंपल बन गए हैं। अब हम इसको कैसे ज्वाइंट करेंगे वो मैं आपको बता देती हूँ। उसके लिए देखिए, सबसे पहले हम अपना ये कार्टून तैयार कर लेते हैं। इसको हम कहीं भी रखकर तैयार कर सकते हैं, इसी पे रख लेते, इसी के ऊपर रख लेते हैं। तो ये देखिए, ये हमारा इसका फेस बन गया। ये हमारा फेस हम इसके ऊपर रखेंगे ऐसे, इसको ऊपर, और इसको हम यहाँ रखेंगे फेस को, और इसको जॉइंट कर देंगे। मैं सुई में धागा डाल लेती हूँ और यहाँ से फेस में इसको, और ये हाँ, ये मैं भूल गई, ये देखो ये मैंने इसका बो बनाया है, ये मैंने इसका बो बनाया है। ये बो बनाने के लिए मैंने इसमें जो टाई होती है वो बनाई है। उसके लिए मैंने छः चावल, छः फंदे का बनाया है, फिर उसके ऊपर छः फंदे, फिर छः फंदे और फिर छः फंदे, ये बनाई है। तो सबसे पहले मैं हम इसको यहाँ से टाँका लगा लेते हैं। ये देखिए हमें जो टाँके लगाने हैं वो कैसे लगाना है, ऐसे, ताकि वो हमारा टाँका नज़र ना आए। सभी में पार्ट्स में हमें थोड़ा-थोड़ा धागा छोड़ देना है और इसको हमें मजबूती से ऐसे, इसके ऊपर हमारी बो आ जाएगी तो ये धागा हमारा नहीं चमकेगा।
ये देखिए, मैंने इसको यहाँ पर अटैच, इसी तरह हमें सारे पार्ट्स अटैच करते जाना है। ये मैंने इसमें अटैच कर दिया है। ये अब हम इसके यहाँ पर ये हो गए। अब हम इसके यहाँ पर कान जॉइंट करेंगे। ये देखिए, यहाँ हमें इसके कान लगाने हैं। तो कान लगाने के लिए हमें ध्यान देना होगा कि हमें एक कान ऐसे लगाना है, वाइट पार्ट पे रख लेते हैं, और एक कान हमें इसका ऐसे। तो यहाँ हम ये दोनों कान इसके अटैच कर देते हैं, सुई से सिल देते हैं। पिंक धागे से सिल रहे हैं ताकि अगर ऊपर धागा आए तो वो हमें नीचे का नज़र, धागा एक्स्ट्रा नज़र ना आए। तो हम यहाँ पर पिंक धागे से इसको अटैच करते हैं। अब ये देखिए, ये जो हमारे पास हमने इसका बो लिया था, बो को हम बीच से टाँका लगाएंगे ऐसे, और बो को हम बीच से बांध देते हैं। ये देखिए, और इसको हम ऐसे यहाँ से टाइट करके बांध देते हैं ऐसे। ये देखिए, ये हमने इसमें टाई लगा दी है। अब हम इसके हैंड्स लगाएंगे। ये हैंड्स हम यहाँ ऐसे दोनों साइड में अटैच कर देती हूँ। और अब हम इसके नीचे ये दोनों, ये देखिए, ये हमारा तैयार हो गया है। अब हम इसके दोनों ये शूज़ लगा देते हैं। ये देखिए, ये हमारा पूरा पप्पी तैयार हो गया है कार्टून। ये देखो, और इसको हम कैसे भी इस तरह से, ऐसे ऐसे, इस तरह कैसे भी हम इसको लगा सकते हैं। तो हम इसको ऐसे लगा रहे हैं। ये ये देखिए, इस तरह से हम इसको लगा देते हैं। ये देखो कितना प्यारा लगेगा। और अब हम इसको यहाँ पर ऐसे पूरा का पूरा स्टिच कर देते हैं ताकि हमारे टाँके नज़र ना आए। हम किसी भी एक धागे से इसको ऐसे पूरा यहाँ से और यहाँ तक स्टिच कर लेते हैं किनारे किनारे। देखो, मैं आपको थोड़ा सा बताऊंगी, फिर आप पूरा इसको स्टिच कर सकते हैं।
तो ये देखिए मैंने यहाँ लिया और ऐसे हल्के हल्के टाँके लगाने हैं हमें। हमें इस तरह इसे पूरे को स्टिच करना है। देखिए ये हमारे स्वेटर का लुक कितना प्यारा आ गया है। यहाँ हमने एम्ब्रॉयडरी की है, कैसे की है वो मैं आपको दिखा देती हूँ। ये देखिए हमने डबल धागा डाला। ये डबल धागा डालकर हम कैसे भी ऐसे थोड़ी थोड़ी दूरी पर ऐसे, हमें ज़्यादा कोई मेहनत नहीं करनी है। ये देखो इस तरह से हम ये पूरे में बना लेते हैं। ये देखिए इस तरह से ये हमारा स्वेटर कंप्लीट हो जाएगा। स्लीव्स में और बैक में मैंने कौन सा design डाला है वो भी मैं आपको बनाकर दिखा देती हूँ। बहुत सिंपल design है। ये देखिए ये जो हमने design बनाया है, दस सिलाई हमने पिंक सिलाई पिंक कलर की बनाई है। उसके बाद जो हमारा design बनेगा, ये देखिए ये हमारी सीधी सिलाई है, बट हम इसको उल्टी बनाएंगे। यहाँ हम दूसरा धागा यूज़ करेंगे। ये देखिए यहाँ हमें दूसरा धागा यूज़ करना है, हमने रेड धागा यूज़ किया है। ये अब हमने एक फंदा हम स्लिप करेंगे, फिर हम एक फंदा बनाएंगे, फिर एक स्लिप करेंगे और एक फंदा उल्टा बनाएंगे, फिर एक स्लिप करेंगे और एक फंदा बनाएंगे, एक स्लिप करेंगे और एक बनाएंगे। पूरी सिलाई हमें उल्टी ही बनानी है ऐसे। अब हम उल्टी सिलाई पर आ गए हैं। ये सिलाई हम पूरी बना लेते हैं, पूरी बनाएंगे। जो फंदा स्लिप किया था उसको भी हम बुनेंगे। ऐसे मैं ये पूरी सिलाई बना लेती हूँ। ये ये फंदा स्लिप किया था इसको भी बुनेंगे और ये फंदा हमारा जो बुना था इसको भी बुन लेते हैं। ऐसी हमारी दो रेड सिलाई हो गई है। अब हम इसमें क्रीम धागा लगाएंगे और क्रीम धागे से ऐसे ही हम पहले पहले रेड में हमने एक फंदा बुना था, इस बार हम दो फंदे बुनेंगे, एक और एक दो। और ये जो हमें उल्टा नज़र आ रहा है इसको हम स्लिप करेंगे, सेम वही पैटर्न चलेगा, इसको बुनेंगे। फिर ये जो उल्टा नज़र आ रहा है इसको स्लिप करेंगे और ये वाला बुन लेंगे। फिर हम इसको स्लिप करेंगे और ये वाला बुन लेंगे। फिर हम इसको स्लिप करेंगे और ये वाला बुन लेंगे। इस तरह से हमें ये पूरी सिलाई बनानी है और उल्टी सिलाई ये भी हमारी बिल्कुल प्लेन रहेगी। जो बनाया है फंदा वो भी और जो स्लिप किया था वो भी।
ये ऐसे हम ये सारे फंदे बना लेंगे और इस तरह से ये जो हमने बैक में और स्लीव्स में design डाला है, वो हमारा design ये बन जाएगा। ये देखिए, इस तरह से ये हमारा design बन गया है। फिर से हमें देखो, यहाँ पर हमें फिर से हमें ऐसे हम ये design डालेंगे, फिर दस सिलाई प्लेन, फिर यही डालेंगे। इस तरह से आप ये design ज़रूर बनाइएगा। बहुत सिंपल, बहुत प्यारा design है। अगर आपको कोई कमेंट या क्वेरीज होती है तो प्लीज़ आप मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकती हैं। अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आती है तो प्लीज़ उसे लाइक, सब्सक्राइब एंड शेयर ज़रूर कीजिएगा। Thank you, have a nice day.